जब भी किसी व्यक्ति की किडनी खराब होती है तो उस व्यक्ति का क्रिएटिनिन सबसे तेजी से बढ़ने लगता है। ऐसे में बहुत ज़रूरी होता है कि क्रिएटिनिन लेवल को कम किया जाए, क्योंकि अगर इसे कम नहीं किया गया तो रोगी को बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अब बात आती है कि आखिर क्रिएटिनिन को कम कैसे किया जाए। जब किडनी रोगी का क्रिएटिनिन लेवल बढ़ता है तो एलोपैथी के डॉक्टर उन्हें जल्द से जल्द डायलिसिस शुरू करवाने की सलाह देते हैं और या फिर उन्हें बहुत सारी दवाएं दे देते हैं, जिनमें शुगर की दवाएं, हाई ब्लड प्रेशर की दवाएं और यूरिन रिलेटेड कुछ दवाएं शामिल होती हैं। कोई किडनी रोगी कर्मा आयुर्वेदा से आयुर्वेदिक उपचार लेना शुरू करता है तो हम कोशिश करते हैं कि डाइट की हेल्प से क्रिएटिनिन को कम किया जा सके। अब क्रिएटिनिन को कम करने का बस एक ही तरीका है और वो है किडनी की कार्य क्षमता को बढ़ाना। अगर किडनी की कार्यक्षमता बढ़ेगी तो किडनी अपने आप सारे क्रिएटिनिन और बाकी सभी टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकाल देगी। अब बात आती है कि किडनी की कार्यक्षमता को बढ़ाना कैसे है जिससे क्रिएटिनिन कम होने लगे। तो इस मुश्किल सवाल का सीधा सीधा जवाब है डाइट और आयुर्वेदिक दवाएं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर डाइट में ऐसा क्या लिया जाए कि जिससे आपका क्रिएटिनिन लेवल कम हो जाए। तो सबसे पहले है आप अपनी डाइट में अच्छी सब्जियों को शामिल करें, क्योंकि इन्हें पचा पाना काफ़ी आसान होता है। किडनी रोगी को अपनी डाइट में टिंडा, तोरई, परवल, हरा कद्दू और लौकी को जरूर शामिल करना चाहिए। अगर ठंड का मौसम है तो आप गाजर और मूली को भी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। दूसरा तरीका है अपनी डाइट में फल जरूर शामिल करें, लेकिन वो भी सीमित मात्रा में। चलिए अब बताते हैं कि किडनी रोगी को कौन कौन से फल लेने चाहिए। तो किडनी रोगी को अपनी डाइट में सेब, पपीता, नाशपाती और अमरूद को शामिल करना चाहिए। किडनी रोगी अमरूद को बीज निकाल कर ही लें, नहीं तो इससे आपको डाइजेशन की समस्या हो सकती है। जब आप अपनी डाइट में फ्रूट शामिल करते हैं तो इससे आपको यूरिन रिलेटेड सभी समस्याओं में आराम मिलता है और सबसे ज़रूरी कि बॉडी से टॉक्सिन्स दूर होने लगते हैं, जिससे आपकी किडनी की कार्यक्षमता मजबूत होती है। और फिर जब किडनी की कार्यक्षमता मजबूत होती है तो क्रिएटिनिन अपने आप कम होने लगता है। चलिए अब जानते हैं आपको इस दौरान कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपकी किडनी की कार्यक्षमता कम ना हो। तो सबसे पहली बात, तला हुआ ना खाएं। दरअसल जब आप तला हुआ खाते हैं तो लीवर को ऑयल या घी को पचाने में ज़्यादा काम करना पड़ता है, जिसका मतलब है कि यूरिया लेवल बढ़ने लगेगा। जब यूरिया लेवल बढ़ता है तो इससे किडनी पर बुरा असर पड़ने लगता है, जिससे किडनी की कार्यक्षमता कम होने लगती है। अगला है प्यास लगने पर ही पानी लें। अक्सर डॉक्टर्स किडनी रोगी को 1 से 1.5 लीटर पानी पीने की सलाह देते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप एक बार में ही इतना पानी ले लें। जब आपको प्यास लगे तभी आपको पानी पीना है और कोशिश करें कि एक बार में 100 ml तक ही पानी लें। अगर आप एक साथ ज़्यादा पानी ले लेंगे तो किडनी उससे ठीक से फिल्टर नहीं कर पाएगी और फिर वो बॉडी में जमा होने लग जाएगा और फिर इसकी वजह से बॉडी में सूजन आने लग जाएगी। तीसरा है आप समय पर दवाई लें।
किडनी की कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप अपने डॉक्टर्स की दी हुई दवाओं को समय पर लें। अगर आपने खाली डाइट पर फोकस रखा तो इससे आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा और साथ ही अगर आप खाली दवाओं पर फोकस रख रहे हैं तो भी आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। आपको दोनों पर ध्यान देना होगा, तभी आपकी किडनी की कार्यक्षमता बढ़ेगी और तभी आपकी बॉडी में क्रिएटिनिन लेवल कम होगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज की हमारी ये वीडियो ठीक से समझ आई होगी और आपको आपके कई सवालों के जवाब मिले होंगे। अगर फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप हमसे कमेंट के जरिए अपना सवाल पूछ सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देंगे। हमारा कमेंट सेक्शन आपके लिए 24 घंटे खुला है, जब भी आपका दिल करे अपनी बात रखें। किडनी ट्रीटमेंट विदाउट डायलिसिस में आने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
मेरा ये हाल था।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गौरव दीक्षित है।
जब आए थे क्या दिक्कत हो रही थी?
मुझे दिक्कत ये थी कि एक तो मेरे पास स्वेलिंग बहुत थी, चेहरा बहुत सूज गया था, पैर बहुत सूज गए थे और मैं अगर दो कदम भी चलता था तो ऐसा लगता था कि मैं गिर जाऊंगा। मेरी आंखों के आगे अंधेरा आ जाता था और दो कदम भी चल नहीं पाता था, सांस लेने में बहुत दिक्कत होती थी। मुझे डॉक्टर ने अवॉइड कर दिया था कि आप जो है डायलिसिस कराएं। मैं मेरठ भी गया, दिल्ली भी गया, लेकिन मैंने आपका एक टीवी पे देखा, मैं यहाँ पे आया। आज मैं 2 महीने दवाई खाते हुए हो गया और मैं आज यूपी से स्वयं गाड़ी चला के लाया हूँ। और मैं आज अपने ऊपर इतना विश्वास रखता हूँ कि 10 किलोमीटर में अगर आप मुझे पैदल चलाएंगे तो मैं पैदल भी चल दूँगा।
कोई दिक्कत तो नहीं हो रही किसी प्रकार की?
नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं डॉक्टर साहब। मुझे यहाँ पे ऐसा लगा जैसे जीवन मिल गया हो मुझे यहाँ पे आके।